अगर आपने भी OMR sheet को भरने में किसी भी प्रकार की गलती की है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे YouTube channel परीक्षा किंग में। आज हम बात करने वाले हैं UP triple S C PET exam 2021 के बारे में। सबसे पहले देखेंगे कि आखिर पेट एग्ज़ाम का रिजल्ट कब तक जारी किया जा सकता है, क्योंकि पेट एग्ज़ाम को लेकर हम लोग अब तक बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। अगर आप लोग भी हमारी तरह लेखपाल भर्ती तैयारी कर रहे हैं और पीटी के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं तो हमें कमेंट में ये ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है, ये भर्ती इस साल संपन्न हो जाएगी या फिर सिर्फ हम लोगों के नसीब में इंतज़ार ही लिखा हुआ है। वहीं सबसे अहम सवाल ये होगा कि आखिर किन लोगों के रिजल्ट को आने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने जब OMR sheet fill की थी उसमें बहुत प्रकार की गलतियां कर दी हैं। जैसे कि OMR sheet पर अपना नाम अंग्रेजी में फिल कर दिया है, क्योंकि एडमिट कार्ड पे साफ-साफ लिखा था कि नाम को हिंदी में लिखना है। वहीं कुछ लोगों ने ब्लेड और वाइटनर का भी प्रयोग कर दिया है OMR पर। उसके बाद बहुत सारे लोगों ने डबल गोला फिल कर दिया, वो चाहे क्वेश्चन के ऑप्शंस को फिल करने में हो या फिर रजिस्ट्रेशन या रोल नंबर फिल करने में हो। तो आखिर OMR पर कौन सी गलतियां करने के कारण आप लोगों का रिजल्ट रोका जा सकता है, इन्हीं सब मुद्दों पर आज हम बात करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पीटी रिजल्ट डेट 2021 के बारे में बात करें तो आपने यूट्यूब और फेसबुक पर देखा होगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आयोग के बाहर खड़े हो जाते हैं और वहां पर वीडियो को रिकॉर्ड कर लेते हैं और कहते हैं कि पीटी रिजल्ट इस डेट में जारी हो जाएगा। फिर बताते हैं कि ये परेशानी आ चुकी है, फिर आपका रिजल्ट अब नहीं जारी हो पाएगा। फिर एक नई डेट दे देते हैं कि अब इस दिन जारी होगा। सबको पता है कि आयोग के बाहर खड़े होकर कोई भी वीडियो अपना रिकॉर्ड कर सकता है। इस बात से ये चीज़ नहीं पुख्ता हो जाती है कि हम आयोग के बाहर खड़े होकर वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो हमारी बातों में हंड्रेड परसेंट सच्चाई है। किसी को भी नहीं पता है कि रिजल्ट कब तक जारी होगा। हमें तो यही लगता है कि आयोग को खुद नहीं पता है कि पीटी का रिजल्ट किस दिन जारी होने वाला है, और ना ही सरकार को इस विषय में कोई लेना देना बचा है कि पीटी का रिजल्ट जल्दी जल्दी डिक्लेयर किया जाए। छात्र इतना ज़्यादा परेशान है, इनको थोड़ी राहत मिले और अपनी पढ़ाई के ऊपर फोकस करें। अगर आप भी हमारी तरह सोच रहे हैं किसी और एग्ज़ाम की तैयारी की जाए और आयोग के जितने भी एग्ज़ाम हैं उनकी तैयारी करना बंद करें, तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप इस बारे में क्या सोचते हैं। बस हम यही मान के चल रहे हैं कि पीटी रिजल्ट को दीपावली से पहले डिक्लेयर किया जा सकता है, वो भी किया जाएगा कि ये नहीं किया जाएगा ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। बस एक आशा और उम्मीद टिकी है कि दीपावली से पहले हम लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। अगर दीपावली से पहले पीटी का रिजल्ट नहीं डिक्लेयर होता है तो फिर हम भी उसी दिन से अपनी तैयारी करना बंद कर देंगे। लेखपाल आयोग की कोई भी भर्ती होगी उन सबकी तैयारी हम बंद करने वाले हैं, क्योंकि अब ऊब चुके हैं। इसकी तैयारी आखिर कब तक करें जब हम लोगों को रिजल्ट नहीं मिलता है और रिजल्ट मिल जाता है फिर एग्ज़ाम देने को नहीं मिलता है। बस इंतज़ार इंतज़ार इंतज़ार। इतने दिन में अगर हम लोग किसी अन्य एग्ज़ाम्स की तैयारी करते तो शायद हम लोगों के हाथ में सफलता होती।
पहले अगर हम देखें कि ओएमआर सीट पर अगर आपने अपना नाम अंग्रेजी में लिख दिया है तो आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा या फिर नहीं, क्योंकि जब आयोग ने एडमिट कार्ड को जारी किया था तो उसके ऊपर इंस्ट्रक्शन में साफ-साफ लिख दिया था कि ओएमआर सीट के ऊपर अपना नाम हिंदी में ही लिखना है, लेकिन वहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, ओएमआर सीट पर अपना नाम इंग्लिश में ही फिल कर दिया। और एडमिट कार्ड पर यह भी लिखा था कि जितने भी लोग अपना नाम हिंदी में नहीं लिखेंगे उनका रिजल्ट रोका भी जा सकता है। लेकिन जब ओएमआर सीट को चेक किया गया आयोग की तरफ से तो वहाँ पर देखा गया कि कम से कम 40 से 45% लोगों ने अपना नाम इंग्लिश में ही लिख दिया है। तो ऐसे में हमें जो लगता है कि रिज़ल्ट आप लोगों का बिल्कुल भी नहीं रोका जाएगा, क्योंकि अगर 1-2% लोगों ने ऐसा किया होता तब तो फिर एकदम साफ था कि उनका रिज़ल्ट 100% रोका जाता। लेकिन अब बहुत सारे लोगों ने इस तरह की गलती कर दी है, तो इसलिए जिसने भी अपना नाम ओएमआर के ऊपर इंग्लिश में लिख दिया है तो उसको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। क्योंकि जब भी आपके ओएमआर सीट को मशीन के अंदर डाला जाएगा तो वो सिर्फ गोले को ही स्कैन करती है, ना कि आपने जो लिख रखा है उसको स्कैन करती है। तो अगर आपने अपना नाम हिंदी के बजाय इंग्लिश में भी लिख दिया है तो बिल्कुल भी आपको चिंता नहीं करना है, आपके ओएमआर का मूल्यांकन 100% होगा और आपका रिजल्ट भी जारी किया जाएगा। आयोग हमेशा छात्रों के हित में ही फैसला लेता है, कभी छात्रों के खिलाफ कोई भी फैसला नहीं लेता है। ओएमआर के ऊपर अगर आपने अपना रोल नंबर गलत फिल कर दिया है या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर को गलत फिल कर दिया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने जो ऊपर कॉलम दिया रहता है वहाँ पर जो हाथ से लिखना होता है वहाँ पर तो सही फिल किया था, लेकिन जब नीचे गोला भरने होते हैं वहाँ पर गोले में किसी भी तरह की गलती कर दी है तब भी आपका रिजल्ट चेक हो सकता है। उसके लिए यही शर्त है, या तो आपने जो हाथ से लिख रखा है वो सही हो या फिर जो भी आपने गोला फिल किया है वो सही हो। क्योंकि जब ओएमआर सीट को मशीन के अंदर डाला जाता है फिर वो आपके ओएमआर को रिजेक्ट तो कर देगी, लेकिन जब किसी भी ओएमआर को रिजेक्ट मशीन कर देती है तो उसे मैनुअली देखा जाता है कि आखिर किस कारण से स्कैनिंग मशीन ने ओएमआर को रिजेक्ट कर दिया है। तो जो भी वहाँ पे कर्मचारी होगा जब उसमें देखेगा कि ऊपर जो लिखा है उसमें रोल नंबर सही सही लिखा है, गोला भरने में गलती है, तो उसे फिर मैनुअली ठीक कर दिया जाता है। इसी प्रकार अगर आपने परीक्षा कोड गलत डाला है तो उसमें भी यही प्रक्रिया अपनाई जाएगी। वहीं कुछ लोगों ने ऑप्शन फिल करते वक्त डबल गोला फिल कर दिया था और कुछ लोगों ने जहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना होता है, रोल नंबर फिल करना होता है, वहां पर डबल गोला फिल कर दिए थे। आपने रोल नंबर जहां रजिस्ट्रेशन नंबर आदि सब फिल करने होते हैं वहां पर अगर आपने डबल गोला को फिल किया था हाँ तो आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन अगर आपने क्वेश्चन में डबल गोला फिल कर दिया तो उसके ऊपर आपको बिल-, बिल्कुल भी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि वहाँ पे उस क्वेश्चन को रॉन्ग मान लिया जाएगा और आपके वन अपॉन फोर्थ नंबर काट लिए जाएंगे। बस इतना ही होगा और कुछ नहीं होने वाला है।
जब भी मूल्यांकन का कार्य होता है तो ऐसे में अगर देखा जाए तो एक हज़ार अगर O M R sheet check की जाती हैं तो उसमें मुश्किल से पाँच से दस ओ एम आर शीट ऐसी होती हैं जो जो मशीन स्कैन नहीं कर पाती है और उसको रिजेक्ट कर देती है। ऐसे में जितनी भी O M R sheet machine reject करती है उनको मैनुअली देखा जाता है कि आपने इसमें आखिर ऐसी क्या गलती कर दी है जिसके कारण मशीन डिटेक्ट नहीं कर पा रही है और आपकी ओ एम आर शीट को रिजेक्ट कर दिया है। जब भी कर्मचारी उसको देखता है तो उसमें जो भी गलती होती है उसे मैनुअली ही ठीक कर दिया जाता है। इसलिए अगर फाइनली देखें तो अगर आपने ऊपर सही फिल किया है जो हाथ से लिखना होता है और गोले को फिल करने में गलती की है उसे बाद में अगर आपने ठीक भी कर दिया है या फिर ऐसे छूट गई है तब भी आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। अगर आपने गोला सही फिल किया है, अगर ऊपर लिखने में गलती की है तो ऐसे में तो बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना, वो तो मशीन से ही चेक हो जाएगी, उसे मैनुअली चेक करने की कोई भी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आपने अगर ओ एम आर शीट के ऊपर ब्लेड या वाइटनर का प्रयोग किया है तब भी आपके मन में डर होगा कि आपका रिजल्ट जारी होगा या फिर आपके ओ एम आर को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर आपने जो भी ऊपर आपको डिटेल्स फिल करनी होती है उसमें अगर आपसे कोई भी गलती हो गई है उसको सुधारने के लिए अगर आपने ब्लेड का इस्तेमाल किया है, जैसे परीक्षा code, roll number, registration number, booklet series, ये सब भरने में आपसे अगर कोई गलती हुई थी वहाँ पर अगर आपने उसको सुधारने के लिए ब्लेड का प्रयोग किया है तो तो आपके ओ एम आर के ऊपर किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आने वाली है। आपने अपने आंसर्स को चेंज करने के लिए ब्लेड का प्रयोग किया है तो वहाँ पर तो आपको दिक्कत आने वाली है कि नीचे जब प्रयोग किया जाता है आंसर्स को बदलने में तो वहाँ पर आयोग को यही लगता है कि छात्र ने नकल करने के उद्देश्य से ब्लेड का प्रयोग किया है। ऐसे में आपके ओ एम आर पर तो बिल्कुल दिक्कत आ सकती है, लेकिन अगर आपने ऊपर वाले किसी भी सेक्शन में ब्लेड का प्रयोग किया है तो बिल्कुल भी आपको परेशानी नहीं आने वाली है। फाइनली ये बात करें कि किन केस में ओ एम आर शीट को रिजेक्ट कर दिया जाता है और आप लोगों का रिजल्ट नहीं जारी किया जाता है, तो फर्स्ट केस ऐसा होता है अगर आपने ओ एम आर शीट को बहुत ही ज़्यादा स्क्रैच कर दिया है, जैसे ब्लेड से अगर आपने स्क्रैच किया है उसमें पूरा छेद हो चुका है जिससे आर पार दिख रहा है, तो इसमें बिल्कुल भी आपका रिजल्ट नहीं जारी होगा। ओ एम आर बिल्कुल भी डिस्ट्रॉय कर दी है, ज़्यादा उसके ऊपर लाइंस ड्रा कर दी हैं, ओ एम आर को ख़राब ही कर दिया है, जानबूझ के किया है या फिर गलती से हुआ है, तब भी आपका रिजल्ट नहीं जारी होता है। बस यही दो तीन केस ऐसे होते हैं। वहीं ब्लेड और ओ एम आर का भी होता है, लेकिन वो क्वेश्चंस में मान्य होता है। अगर वहाँ पर आपने किसी प्रकार की ओ एम आर पर ब्लेड और वाइटनर का प्रयोग किया है तो फिर आपका रिजल्ट रोका जा सकता है। बस अन्य कोई भी केस होता है उसे मैनुअली सॉल्व करके आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाता है, क्योंकि आयोग खुद चाहता है कि सबका रिजल्ट जारी हो और छोटी मोटी आपसे गलतियां हुई हैं तो उसे मैनुअली ही ठीक किया जाए। आयोग हमेशा छात्र हित में काम करता है, ना कि छात्रों के खिलाफ काम करता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि इस समय हमारे चैनल पर निगेटिव कमेंट करने वालों की बाढ़ सी आ चुकी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।